हिंदी कक्षा छः, पाठ ત્રણ, समझदार नन्ही। पाठ तीन, समझदार नन्ही। इस कहानी में स्वभाव के बारे में बात की गई है। सबका स्वभाव एक जैसा नहीं होता। अच्छे स्वभाव वाले लोग हमेशा अच्छे काम करते हैं और वो दूसरों की भलाई करते हैं, और बुरे स्वभाव वाले लोग बुरे काम करते हैं। जो उनके साथ भलाई करता है उनके साथ भी वह बुरा काम करते हैं। हमें किसी भी स्थिति में किसी का बुरा नहीं करना चाहिए। इस कहानी में एक नन्ही बत्तख और बिच्छू की बात की गई है। जब नन्ही बत्तख तट पर जाती है तब उसे एक बिच्छू दलदल में फंसा देखती है। बिच्छू उससे मदद माँगता है और नन्ही उसको बचाती है। जब बिच्छू बाहर निकलता है वह नन्ही को डंक मारता है और वह नन्ही पीड़ा से उसे कहती है कि तुमने मुझे डंक क्यों मारा? तो बिच्छू कहता है, क्या करूँ, डंक मारना तो मेरा स्वभाव है। तब बत्तख कहती है कि तुम यह अपना बुरा स्वभाव नहीं छोड़ोगे तो कोई भी मुसीबत में तुम्हारे काम आएगा नहीं। इस बात को अनसुनी करके बिच्छू चला जाता है और नन्ही अपनी माँ के पास जाती है। माँ उसे कहती है कि बेटा इतनी देर क्यों लगा दी? तब नन्ही पूरी बात बताती है तो कहती है कि बिच्छू ने मुझे डंक मार दिया। तब उसकी माँ उसे कहती है, बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है, तुम जितनी बार उसके साथ भलाई का काम करोगी वह तुम्हें डंक मारता रहेगा। लेकिन नन्ही कहती है कि नहीं माँ, मैं बिच्छू की यह गंदी आदत छुड़वा कर ही रहूँगी। कुछ दिनों के बाद जब पानी की धार में बिच्छू बहता है तब बिच्छू मदद के लिए चिल्लाता है। नन्ही ने बिच्छू की चिल्लाहट सुनी और वह उसके पास गई। फिर उसके मन में विचार आता है कि क्या करूँ, मैं बिच्छू को बचा दूँगी तब भी वह मुझे डंक मारता ही रहेगा। लेकिन नन्ही ने अपने मन में ठान ली कि नहीं, मैं अपनी ये अच्छी आदत कभी नहीं छोड़ूँगी। मैं बिच्छू को भले वो मुझे डंक मारे पर मैं उसकी जान बचा कर ही रहूँगी। वह पानी से बिच्छू को निकालती है। फिर बिच्छू इसके पीछे डंक मारने जाता है। तब नन्ही कहती है, क्यों बिच्छू रुक क्यों गए, मारो मारो, डंक मारना तुम्हारा स्वभाव है। तब बिच्छू शर्म से पानी पानी हो जाता है और वह अपनी गलती का गलती से माफ़ी मांगने लगता है कि अब मैं किसी भी व्यक्ति को डंक नहीं मारूँगा, मैं अपने स्वभाव को फिर से अच्छा बनाऊँगा। फिर नन्ही उसकी माँ के पास जाती है और वह अपनी पूरी कहानी माँ को सुनाती है और वह कहती है कि मैंने बिच्छू की गंदी आदत छुड़वा दी है, अब वह मेरे साथ कभी भी विश्वासघात नहीं करेगा। प्यारी समझदार नन्ही।